yippee बन के तैयार है। बहुत ही स्वादिष्ट yippee आज बनाए हैं घर में। एकदम देखने से ही लग रहा है जैसे कि पूरा टेस्टी है।
नमस्कार दोस्तों, आज का वीडियो में हम बनाने वाले हैं yippee. तो दोस्तों, किस तरह से बनाएँगे देहाती वीडियो में एंड तक बने रहिए। और देखिए हम लोग घर गाँव में कैसे बना के खाते हैं और आप लोग भी ट्राई करिए। तो दोस्तों, अभी हम आपको yippee दिखा देते पहले। ये देखिए, ये yippee है दो पैकेट और अभी इसी को हम बनाएँगे। इधर देखिए, हम पानी इसमें डाल दिए हैं गर्म होने के लिए थोड़ा, और अभी गर्म हो कर लेते हैं पहले पानी को। इसमें गर्म हो जाएगा ना थोड़ा थोड़ा, देखिए गर्म होने लगा है। और अब इसमें हम yippee डाल देते हैं अभी तुरंत। दोस्तों, इसको हम तोड़ देंगे दो टुकड़ा करके, देखिए इस तरह से, और इसमें रख लेते हैं। और एक और है, उसको भी हम तोड़ लेते हैं अभी, क्योंकि टुकड़ा करने से होगा क्या जानते हैं, जो बड़ा बड़ा होगा ना वो छोटा हो जाएगा। देखिए इस प्रकार से हम तोड़ लिए हैं अभी। और इसका मसाला जो है सो हम किनारे करके रख लेंगे। ये देखिए, इसको हम निकाल लेते हैं और अब हम इसमें डाल देंगे सबको। थोड़ी सी ये इसको है ना सब खुल जाएगा अपने से। इसमें हम थोड़ा नमक डाल देते हैं दोस्तों। अब ये थोड़ा दो मिनट तक ले उबालेंगे इसको, सब छूटने लगेगा तो इसको बंद कर देंगे।
खुल रहा है, देखिए चला देते हैं अभी हम फटाफट। और ये है सो देखिए छूट गया पूरा बढ़िया से। और इसको अब हम गैस बंद करके उतार लेंगे दोस्तों। वीडियो में एंड तक बने रहिए, बहुत ही टेस्टी बनता है घर में। देखिए हम अभी उतार दिए। उसके बाद इसको छान लेंगे। कटोरा में पानी हम ले लिए हैं, उसी में हम इसको धो लेंगे yippee को। तो अभी इससे निकाल के ठंडा पानी में हम डाल देते हैं गरम से। सब हो गया, सब हम डाल दिए और इसको अब धो लेंगे। धो करके फिर से छाक के इसमें हम रख लेते हैं अभी बड़ा कटोरा में। सभी को एक जैसा करना है।
हो गया है प्लेट में, अब तेल डाल देते हैं, सरसों तेल। रिफाइन भी डाल सकते हैं और इसको मिला देते हैं थोड़ा सा। हो गया। मसाला में प्याज है, शिमला है, गाजर है और उधर मेरा yippee रखा हुआ है। दोस्तों, कढ़ाई में अब तेल हम डाल के इसको किस प्रकार भूजेंगे वो भी आप लोग को दिखाते हैं। तो देखिए तेल मेरा गर्म हो गया है, प्याज डाल दिए। इसको थोड़ा सा ब्राउन करना है, ज़्यादा गलाना नहीं है। उसके बाद अब इसमें हम डालेंगे क्या? गाजर। इसको भी भून लेते हैं। थोड़ा थोड़ा लाल है ना, थोड़ा कुमलाया जैसा दिखेगा उसके बाद। और शिमला मिर्च को भी थोड़ा सा कच्चा कच्चा ही रखना है, ज़्यादा पकाना नहीं है। तो दोस्तों देखिए, मेरा अभी धीमा आंच में हम इसको भून ले रहे हैं बढ़िया से, हो गया है। इसमें और क्या करना है वो भी आप लोग को दिखाएँगे। दोस्तों देखिए, बहुत ही सुंदर कलर आ गया है और अब इसमें हम yippee डाल देते हैं, जो हम तेल लगा के रखे थे सो, और इसको भी भून लेना है। मिक्स कर देंगे। बहुत ही अच्छा लग रहा है, खुशबू भी आ रही है, देखिए सब बढ़िया से बन गया। आपके पास मटर हो तो मटर भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं है तो वो नहीं दिए हैं, धनिया पत्ता भी डाल सकते हैं। दोस्तों अब मसाला इसमें दे दिए। दो पैकेट था ना तो दोनों को हम डाल दिए दोस्तों। अब देखिए बहुत सुंदर दिख रहा है। इसके बाद क्या करेंगे, उसके बाद से हम दोस्तों देखिए अभी इसमें डालेंगे चिल्ली सॉस। तो चिल्ली सॉस को डालने के बाद टमाटो सॉस को भी डाल सकते हैं और आपको कुछ और सॉस वॉस डालना हो तो डाल सकते हैं। तो दोस्तों अभी चिल्ली सॉस को भी मिला लेते हैं बढ़िया से, बन के मेरा तैयार हो गया है और बहुत ही अच्छा दिख रहा है दोस्तों। और ये तो मेरा देखिए खुशबू भी आ रही है और सॉस डालने के बाद इसका मज़ा ही कुछ और हो गया है अब खाने में दोस्तों। टेस्टी टेस्टी तो लग रहा है। और दोस्तों आज का हम अब इसको थोड़ा सा रख लेते हैं, प्लेट में निकाल लेंगे। और फाइनली मेरा yippee बन के तैयार हो गया दोस्तों। तो आज का ब्लॉग को यहीं रोकते हैं। सभी को नमस्कार।